हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 19 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है चैप्टर 16 AIR TRANSPORT। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट है answer the following questions. What is the name of a machine which can fly like a bird in the air? हवा में एक बर्ड की तरह जो मशीन उड़ सकती है उसका नाम लिखिए। तो बच्चों आंसर है एरोप्लेन और aircraft. Next is what is glider. Glider किसे कहते हैं? How many person can travel in it. इसमें कितने व्यक्ति यात्रा कर सकते हैं? तो बच्चों आंसर है a glider is an engineless aircraft. एक ग्लाइडर जो होता है ये बिना इंजन का एक एयरक्राफ्ट होता है, विमान होता है। Which can carry one or two people from one place to another while floating in the air with its big wings. यह अपने बड़े-बड़े पंखों के साथ हवा में तैरते हुए एक से दो लोगों को एक से दो दूसरे स्थान पर ले जा सकता है। नेक्स्ट है हु इन्वेंटेड एरोप्लेन. किसने एरोप्लेन को इन्वेंट किया? How much distance it covered. इसने कितनी दूरी को कवर किया? तो बच्चों आंसर है the inventors of the first aeroplane were two American brothers. पहले एरोप्लेन के इन्वेंटर्स दो अमेरिकन भाई हैं, Oliver and Wilbur Wright. The aircraft had covered a distance of 36 metre. Aircraft ने, it means विमान ने 36 मीटर की दूरी को कवर किया था। Next is what was the effect of invention of aeroplane on our life. हमारे जीवन पर एरोप्लेन के आविष्कार का क्या प्रभाव पड़ा? तो बच्चों आंसर है we can reach any corner of the world in a very short time by aeroplane. हम एरोप्लेन से वर्ल्ड के किसी भी कॉर्नर में बहुत ही कम समय में पहुंच सकते हैं। नेक्स्ट है how many persons can travel in a single time in Boeing 747। Boeing 747 aircraft में कितने लोग एक बार में ट्रेवल कर सकते हैं? तो बच्चों आंसर है the Boeing 747 is a jumbo aircraft. Boeing 747 एक जंबो एयरक्राफ्ट है that can carry more than 500 passengers at a time, जो कि एक बार में 500 से भी अधिक यात्रियों को ले जा सकता है। Next is why Charles Lindbergh is famous in travel industry. Charles Lindbergh travel industry में क्यों फेमस है? तो बच्चों आंसर है in the year 1927 Charles Lindbergh of America cross the Atlantic Ocean in a single and extremely difficult flight of 33 hours. सन 1927 में अमेरिका के चार्ल्स लिंडबर्ग ने 33 घंटे की बहुत ही मुश्किल और सिंगल उड़ान में अटलांटिक ओशियन को पार किया था।
Next is what is Concorde aeroplane. Concorde aeroplane किसे कहते हैं? Write 3 sentences about it. इसके बारे में 3 वाक्य लिखिए। तो बच्चों आंसर है Concorde is the world's fastest passenger airliner. Concorde संसार का सबसे तीव्र पैसेंजर विमान है। Its speed is 2333 kilometre per hour. इसकी जो गति है वो 2333 पर आवर है। It was made jointly by France and Britain. इसको फ्रांस और ब्रिटेन ने मिलकर बनाया। This plane covers the distance between London and New York in 3 hours. यह प्लेन लंदन और न्यूयॉर्क की दूरी को 3 घंटे में पूरा करता है। Now question number 3, fill in the blanks. बच्चों यहाँ पर आपको ब्लैंक्स को फिल करना है। First is and flew the first aircraft in 1903। 1903 में पहले विमान को किसने उड़ाया? ओलिवर एंड विल्बर राइट ने। Next is the flights of were stopped in the year 2003 due to many accidents. कई दुर्घटनाओं के कारण सन 2003 में किसकी उड़ानों को रोक दिया गया? तो बच्चों कॉनकॉर्ड फ्लाइट्स को। Next is aeroplanes are also known as, aeroplanes को और किसके नाम से जाना जाता है? एयरक्राफ्ट। तो यहाँ पर लिखेंगे aircraft. Next is huge can carry more than 500 people at a time. बड़े क्या 500 से भी अधिक लोगों को एक बार में ले जा सकते हैं? Jumbo jet. Next is the special types blades that rotate with high speed to lift the in the air. एक विशेष प्रकार के ब्लेड जो कि बहुत ही तेज गति से हेलीकॉप्टर को उठाने के लिए हवा में घूमते रहते हैं। तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे helicopter. Now question number 4, draw a picture of any aeroplane. बच्चों यहाँ पर आप किसी भी एरोप्लेन की पिक्चर ड्रॉ करेंगे और इसमें कलर फिल करेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.